Guys, आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही खतरनाक और बहुत ही संक्रामक बीमारी के बारे में बताने वाला हूं, वो है टाइफाइड। आज मैं इस वीडियो में आपको टाइफाइड होने का कारण क्या क्या है, इसका लक्षण क्या क्या है, इसका treatment क्या क्या है, इसका diagnosis क्या क्या है और इसका प्रिवेंशन क्या क्या है, ये सारे इन्फॉर्मेशन आपको टाइफाइड से रिलेटेड देने वाला हूं। तो आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो के अंत तक। तो चलिए शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Dhiraj कुमार शाह, स्वागत है आप सभी का। तो देखिए गाइस, सबसे पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि टाइफाइड फीवर यानी कि मियादी बुखार किसे कहते हैं। तो देखिए गाइस, टाइफाइड फीवर ये एक बहुत ही संक्रामक और बहुत ही खतरनाक बीमारी है जो कि साल्मोनेला टाइफी और साल्मोनेला पैराटाइफी से होते हैं। देखिए, ये बैक्टीरिया ग्राम निगेटिव नेचर का होता है और इसका शेप रॉड शेप होता है, that's why it is called bacillus bacteria. देखिए गाइस, ये बैक्टीरिया ह्यूमन बॉडी के साथ बहुत ही सीरियस कॉम्प्लिकेशन कर देता है। ये बैक्टीरिया ह्यूमन स्पेसिफिक बैक्टीरिया है, यानी कि इसका मतलब हुआ कि ये बैक्टीरिया किसी दूसरे एनिमल को या फिर किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म को इफेक्ट नहीं करता, सिर्फ ह्यूमन बॉडी को ही इफेक्ट करता है, इसीलिए इसको ह्यूमन स्पेसिफिक बैक्टीरिया भी कहा जाता है। अब ये बैक्टीरिया ह्यूमन बॉडी के साथ इतना सीरियस कॉम्प्लिकेशन क्यों कर देता है? तो देखिए गाइस, ये बैक्टीरिया जब हमारे बॉडी में इंटर करेगा तो ये बैक्टीरिया हमारे बॉडी के सेल के अंदर जाकर रहने लगेगा। तो इसीलिए गाइस, ऐसे सिचुएशन में क्या होता है, हमारा इम्यूनिटी पावर इस बैक्टीरिया पर कुछ अच्छी तरह से काम नहीं करता। तो देखिए गाइस, ये कुछ इस तरह का सिचुएशन है कि मान लीजिए आप घर में अकेले हैं, उस समय पर कोई आकर आपको बंदूक दिखाकर कहे कि आप सरेंडर कीजिए, तो आपके पास तो दूसरा ऑप्शन तो रहेगा नहीं। लेकिन अगर आप घर के बाहर है तो आप लोगों को बुलाकर इकट्ठा कर सकते हैं, उस व्यक्ति से आप लड़ सकते हैं। तो इसी तरह का सिचुएशन हमारे बॉडी में भी है, हमारे बॉडी के हर एक सेल के अंदर जाकर रहने लगता है। तो इस कारण से क्या होगा, हमारे इम्यूनिटी पावर इस पर कुछ अच्छी तरह से काम नहीं करता। तो इसी कारण से ये बैक्टीरिया हमारे ह्यूमन बॉडी के अंदर बहुत ही सीरियस कॉम्प्लिकेशन कर देता है। एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट इस बैक्टीरिया के बारे में कि जब ये बैक्टीरिया हमारे बॉडी में इंटर करेगा तो ये बैक्टीरिया सबसे पहले हमारे इंटेस्टाइन को अपना होस्ट बना लेगा, यानी कि हमारे आंतों में जाकर रहने लगेगा और वहां पे ये मल्टीप्लाई करने लगेगा। और मल्टीप्लाई करने के साथ साथ ये बैक्टीरिया हमारे बॉडी के ब्लड के साथ घूमने लगेगा और ये ब्लड के माध्यम से हमारे बॉडी के एक पार्ट से दूसरे पार्ट में ये घूमने लगेगा, ट्रैवल करने लगेगा। तो अभी तो ये टाइफाइड के पेशेंट को अपने बॉडी में अचानक से दर्द होना शुरू होने लगता है और इसी के कारण से उसे अचानक से बहुत ही तेज बुखार आने लगता है और इसी कारण से उसका बॉडी भी बहुत ही ज्यादा कमजोर होने लगते हैं। तो इसीलिए समय रहते इस टाइफाइड बीमारी का इलाज ना किया जाए, समय रहते इस बीमारी को सीरियसली ना लिया जाए, तो इस बीमारी से उस व्यक्ति की मौत भी हो सकती है। इतनी खतरनाक बीमारी है ये। ये साल्मोनेला टाइफी बैक्टीरिया हमारे बॉडी में जब इंटर करता है तो हमारे बॉडी को symptom आने में यानी कि लक्षण आने में कुछ समय लगता है, जो कि सात से चौदह दिन हो सकता है या फिर कई कबार ऐसा भी होता है कि सात से तीस दिन में लग सकता है हमारे बॉडी को इस टाइफाइड वाली symptom को आने में। Now symptom of the typhoid यानी कि टाइफाइड होने का लक्षण क्या क्या है, कौन सी ऐसी लक्षण है जो देखकर हम लोग कह सकते हैं कि ये जो व्यक्ति है टाइफाइड बीमारी से पीड़ित है।
तो देखिए दोस्तों, टाइफाइड के symptom के बारे में जानने से पहले एक बात बता दूं मैं आपको कि टाइफाइड का कोई स्पेसिफिक symptom नहीं है, इसीलिए इसे क्लिनिकली डायग्नोस करना यानी कि लक्षण से पहचान पाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। इसीलिए इसमें लैब टेस्ट के ही बेस्ट माना जाता है। तो फिर भी कुछ ऐसे symptom है जो कि बहुत ही ज़्यादा कॉमन है, उसके बारे में मैं बताने जा रहा हूँ, जिसमें सबसे पहला नंबर पर आता है हाई ग्रेड फीवर आना, यानी कि आपका बुखार एक से चार डिग्री फ़ारेनहाइट तक रह सकता है, या फिर इसे डिग्री सेल्सियस में कह ले तो उनतीस टू चालीस डिग्री सेल्सियस तक रह सकते हैं। और इसका जो फीवर है वो स्टेप लेडर पैटर्न में आएगा, यानी कि इसका मतलब हुआ कि जब जब शाम होते जाएगा आपका बॉडी का टेम्परेचर बढ़ते जाएगा और मॉर्निंग होते होते आपका टेम्परेचर धीरे धीरे कम होने लगेगा। इसी को हम स्टेप लेडर पैटर्न फीवर कहते हैं। इसी तरह अगला जो सिम्टम्स है वह है रेड रैशेस, जिसे हम रोज रेड रैशेस भी बोलते हैं। ये रैशेस कुछ इस तरह का होते हैं जो कि आप देख सकते हैं, कुछ इस तरह का होते हैं रैशेस, जो कि दो से चार एम एम इन डायमीटर यानी कि दो से चार एम एम का होगा और वो आपके बॉडी में एक ही बार में दर्जनों में दिखाई देंगे और ये तीन से चार दिन में अपने आप ठीक होकर चला जाएगा। और भी कुछ कॉमन symptom है जो कि टाइफाइड के शुरुआती दिनों में दिखाई देते हैं, जो कि है एब्डोमिनल पेन हुआ, यानी कि आपके पेट में दर्द होना। इसी तरह अगला है प्रोलॉन्ग फीवर, यानी कि बहुत ही लंबे समय तक आपको बुखार आना। इसी तरह अगला जो symptom है वो है वोमिटिंग, आपको बार बार उल्टी आने लगेगी। इसी तरह अगला जो symptom है वो है डायरिया, यानी कि आपको दस्त लगना, बार बार दस्त लगना। इसी तरह अगला जो symptom है वो है स्वेटिंग, यानी कि आपको अपने बॉडी में पसीना ज़्यादा आने लगेगा। इसी तरह अगला जो symptom है वो है हेडेक, यानी कि आपका सर दर्द करने लगेगा। इसी तरह के और भी कुछ कॉमन symptom है, जैसे कि हो गया सोर थ्रोट हो गया, यानी कि आपके गले में इन्फेक्शन हो जाना। इसी तरह अगला जो symptom है वो है एनोरेक्सिया, यानी कि आपका भूख मर जाना, आपको खाने खाने का मन नहीं करना। इसी तरह का अगला जो symptom है वो है मैल्जिया, यानी कि इस समय पे क्या होगा, आपका पूरा बॉडी दर्द करने लगेगा। इसी तरह अगला जो symptom है वो है वीकनेस, यानी कि आपका बॉडी कमज़ोर हो जाएगा, यानी कि जब आप खाना नहीं खाएंगे, एनोरेक्सिया हो जाएगा आपको, तो आपका बॉडी तो ऑटोमेटिकली वीकनेस हो जाएगा, यानी कि आपको बहुत ही कमजोरी महसूस होने लगेगी। तो अगला जो symptom है वो है कफ, यानी कि आपको हल्का खांसी भी लाग सकती है, सूखा खांसी भी लाग सकती है। इसी तरह अगला जो सिम्टम्स है वो है कॉन्स्टिपेशन, यानी कि आपको कब्ज वाली प्रॉब्लम आने लगेगी। इसमें कॉन्स्टिपेशन और डायरिया दोनों का ही symptom दिखाई दे सकता है। और ऐसा भी हो सकता है कि टाइफाइड के शुरुआती दिनों में डायरिया का लक्षण दिखाई दे और बाद में जाकर कॉन्स्टिपेशन यानी कि कब्ज वाली प्रॉब्लम आने लगे। और इसी तरह ज़्यादा सीरियस केसेस में मल के साथ ब्लड आना, ये भी बहुत ही बड़ा लक्षण है टाइफाइड का। Now causes of the typhoid, यानी कि टाइफाइड होने का कारण क्या क्या है।
टाइफाइड बीमारी होने का कारण जानने से पहले आपको मैं एक बात बता दूं कि यह जो टाइफाइड बैक्टीरिया है वो हमारे खाने पीने के माध्यम से हमारे अंदर घुसेगा, हमारे बॉडी में घुसेगा। यानी कि इसका जो ट्रांसमिशन जो मेथड है वो है faecal oral route, faeco oral route. यानी कि हम लोग कुछ भी खाएंगे वो अगर साल्मोनेला टाइफी से कंटामिनेटेड है तो उससे हम लोगों को टाइफाइड इन्फेक्शन हो सकते हैं।
जैसे कि हम लोग जानते हैं कि टाइफाइड का जो बैक्टीरिया है वो हमारे आंतों में रहता है, यानी कि हमारे इंटेस्टाइन में रहता है। और जब एक इन्फेक्टेड व्यक्ति एक्सक्रेट करता है यानी कि मल करता है तो उसी टाइम पर उसके मल के साथ साथ बैक्टीरिया भी चला जाता है और उसी मल से उसी मल से किसी भी माध्यम से, चाहे वो फ्लूइड हो, चाहे वो फिंगर हो, चाहे वो फ्लाइज हो, चाहे वो फील्ड हो, किसी भी माध्यम से हमारे अगर फूड में चला जाए ये बैक्टीरिया तो ये बैक्टीरिया न्यू होस्ट में चला जाएगा। इसी के कारण से ये स्वस्थ व्यक्ति भी टाइफाइड बीमारी से पीड़ित हो सकते हैं। यानी कि इन्फेक्टेड ह्यूमन फीसेस से अगर हमारा पीने का पानी दूषित हो जाए और हम लोग उस पानी को अगर ड्रिंकिंग पर्पज़ के लिए यूज कर लें तो हम लोग भी इस बैक्टीरिया से इन्फेक्टेड हो सकते हैं। इसी तरह इन्फेक्टेड ह्यूमन फीसेस से अगर फिंगर के माध्यम से हमारा फूड कंटामिनेटेड हो जाए, यानी कि कई बार ऐसा होता है कि बहुत सारे लोग टॉयलेट करने के बाद अपने हाथ को धोते ही नहीं, तो इससे क्या होगा, उसके हाथ में साल्मोनेला टाइफी बैक्टीरिया प्रेजेंट रहेगा। और अगर मान लीजिए कि वही इन्फेक्टेड आदमी किसी खाने पीने को चीज़ को छू ले या फिर किसी से डायरेक्ट जाकर हैंडशेक कर ले तो उससे क्या होगा, वो बैक्टीरिया हेल्दी पर्सन में ट्रांसफ़र हो जाएगा और इससे क्या होगा, हेल्दी पर्सन भी टाइफाइड बीमारी का शिकार हो सकते हैं। और इसी तरह इन्फेक्टेड ह्यूमन फीसेस से अगर फ्लाइज यानी कि कीड़ा के द्वारा हमारे खाना तक अगर एक साल्मोनेला टाइफी बैक्टीरिया पहुंच जाए और कंटामिनेटेड हो जाए तो इससे भी हम लोगों को टाइफाइड बीमारी हो सकती है। इसी तरह अगला जो माध्यम है वो है फील्ड्स, यानी कि किसी जगह टाइफाइड के बैक्टीरिया प्रेजेंट है और वहाँ पे हम लोग नंगे पर चले गए या फिर वहाँ पे हम टच कर लिए तो उससे क्या होगा, ये बैक्टीरिया हमारे बॉडी में चिपक जाएगा और इससे क्या होगा, हम लोगों को टाइफाइड होने की खतरा और ज़्यादा बढ़ जाएंगे।
इन सारे बातों को आप अगर समरी के तौर पर बुझना चाहें तो आप सिर्फ इतना बुझ जाइए कि इन्फेक्टेड ह्यूमन फीसेस में जो प्रेजेंट है बैक्टीरिया, वो बैक्टीरिया हमारे खाने पीने के चीज़ में अगर प्रेजेंट हो जाए यानी कि कंटामिनेटेड हो जाए किसी भी माध्यम से, और वही खाना अगर हेल्दी पर्सन खा ले तो वही हेल्दी पर्सन भी इन्फेक्टेड हो सकता है ये टाइफाइड से। तो इतने सारे बातों में सिर्फ इतना ही बुझना है आपको।
Now diagnosis of the typhoid, यानी कि टाइफाइड का पता लगाना, यानी कि कौन सी ऐसी टेस्ट है जिससे हम टाइफाइड को पता लगा सकते हैं। देखिए गाइस, टाइफाइड पता लगाने का बहुत सारे तरीका है, जिसमें सबसे बहुत ही ज्यादा कॉमन है वो है विडाल टेस्ट और टाइफी डॉट टेस्ट। हम लोग बीमारी का स्टूल सैंपल ले सकते हैं, यूरिन सैंपल ले सकते हैं, बोन मैरो सैंपल ले सकते हैं। ये सैंपल में हम लोग यही देखते हैं कि इसमें साल्मोनेला टाइफी बैक्टीरिया प्रेजेंट है कि नहीं। अगर ये साल्मोनेला टाइफी बैक्टीरिया प्रेजेंट है तो इसे यही पता चलता है कि ये जो व्यक्ति है वो टाइफाइड बीमारी से पीड़ित है।
Now treatment of the typhoid, यानी कि टाइफाइड बीमारी का इलाज क्या क्या है। देखिए गाइस, टाइफाइड बीमारी का एक ही इलाज है जो कि बहुत ही कारगर साबित हुआ है, वो है एंटीबायोटिक ट्रीटमेंट। और एंटीबायोटिक लेने के लिए आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। उससे क्या होगा, आपका डॉक्टर आपको अच्छे से जांच कर आपको एंटीबायोटिक थेरेपी लिख देंगे और आपका डॉक्टर का जो ये प्रिस्क्रिप्शन है उसे आपको फॉलो करना है और उसमें लिखे हुए एंटीबायोटिक कोर्स को आपको फुल डोज में, कंप्लीट डोज में खाना है, बीच में ही खाना ना छोड़े, क्योंकि एंटीबायोटिक कोर्स को आप बीच में ही छोड़ देंगे तो ये एंटीबायोटिक आप पे रेसिस्टेंट होने लगेगा और इसी कारण से आपके बॉडी के ऊपर ये एंटीबायोटिक अच्छी तरह से काम नहीं करेगा। फिर भी मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि एक ड्रग है जो कि बहुत ही कॉमनली यूज किया जाता है, वो है सिप्रोफ्लोक्सासिलिन। और इसी तरह ज्यादा सीरियस केसेस में, यानी कि जिसकी आंतों से बहुत ज्यादा ब्लड निकल रहा है, जिसकी आंतों में छेद हो गया है, उस पेशेंट को सर्जरी के साथ साथ मेडिसिन भी जरूरी पड़ सकती है। Now the complication of the typhoid, यानी कि टाइफाइड बीमारी हमारी बॉडी में क्या क्या कॉम्प्लिकेशन कर सकता है, वो है इंटेस्टाइनल हेमोरेज, यानी कि हमारे बॉडी में हमारे आंतों से बहुत ही ज्यादा ब्लीडिंग होने लगेगा, बहुत ही सीवियर ब्लीडिंग होने लगेगा। और अगली कॉम्प्लिकेशन है वो है इंटेस्टाइनल परफोरेशन, यानी कि हमारे आंतों में छेद होने लगेगा। इसी तरह अगला जो कॉम्प्लिकेशन है वो है मेनिंजाइटिस, इसका bacteria हमारे ब्रेन में जाकर भी इन्फेक्शन कर सकता है। इसी तरह के बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन है, जैसे कि किडनी फेलियर हो गया, पेरिटोनाइटिस हो गया, इसी तरह का बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन है जो कि टाइफाइड बीमारी से हो सकते हैं। तो इसीलिए इस टाइफाइड बीमारी को बहुत ही खतरनाक माना जाता है, क्योंकि कॉम्प्लिकेशन अगर बढ़ जाए तो उस बीमारी को बचाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। Now prevention of the typhoid, यानी कि कौन सी उपाय अपनाकर हम लोग ये टाइफाइड बीमारी से बच सकते हैं। टाइफाइड बीमारी से बचने के लिए सबसे पहला जो उपाय है वह है शुद्ध और साफ पानी का सेवन करना। जी हाँ गाइस, आपको शुद्ध पानी का सेवन करना है, या फिर आप अपने पानी को बॉयल कर लीजिए। जब आपका पानी बॉयल होने लगे तो कम से कम एक मिनट तक उसे बॉयल होने दे और उसके बाद ठंडा कर कर आप उस पानी को पी सकते हैं। और इसी के साथ साथ आपको इस चीज का भी ध्यान रखना है कि आपको ज्यादा से ज्यादा पानी सेवन करना है, क्योंकि ऐसे सिचुएशन में क्या होता है, टाइफाइड की पेशेंट को बहुत ही ज्यादा डायरिया होने लगता है, जिसके कारण से क्या होता है उसके बॉडी में पानी की मात्रा बहुत ही ज्यादा कम होने लगता है। इसी कारण से आपको इस समय पे बहुत ही ज्यादा पानी का सेवन करना है और शुद्ध पानी का सेवन करना है, ताकि आपकी बॉडी में पानी की मात्रा बना रहे, आपकी एनर्जी बनी रहे और आपको डिहाइड्रेशन वाली प्रॉब्लम ना हो। टाइफाइड बीमारी से बचने के लिए हम लोगों को अगला जो काम करना है वो है खाना खाने के पहले भी और खाना खाने के बाद भी और टॉयलेट जाने से पहले भी और टॉयलेट जाने के बाद भी आपको हाथ अच्छी तरह से धोना है, साबुन पानी से अच्छी तरह से हाथ धोना है। क्योंकि कभी कभार ऐसा होता है कि बहुत सारे आदमी टॉयलेट करने के बाद अपने हाथ को अच्छी तरह से धोते ही नहीं, और इसी हाथ से अगर मान लीजिए किसी खाने चीज को, किसी पीने के चीज को छू ले तो वो क्या होगा, वो खाना कंटामिनेटेड हो जाएगा साल्मोनेला टाइफी से। और वही कंटामिनेटेड खाने पीने की चीज को अगर स्वस्थ व्यक्ति खा ले तो वो स्वस्थ व्यक्ति भी ये टाइफाइड बीमारी का शिकार हो सकते हैं। तो इसीलिए गाइस हम लोगों को टॉयलेट करने से पहले भी, टॉयलेट करने के बाद भी और खाना खाने से पहले भी और खाना खाने के बाद भी हम लोगों को अच्छी तरह से साबुन पानी से हाथ धोना चाहिए। इसी तरह से अगला जो उपाय है कि जब भी आप बाहर खाना खाने जाए तो किसी ठेले में रखा हुआ चीज या फिर किसी दुकान का खुले में रखा हुआ चीज ना खाए, क्योंकि हो सकता है कि वो खाना साल्मोनेला टाइफी से कंटामिनेटेड हो और वो खाना आप खाए तो उससे आपको टाइफाइड बीमारी का खतरा बढ़ जाए।
इसी तरह अगला जो उपाय है कि आपको कच्ची सब्जियां या फिर फल नहीं खाना है। आपको अपने सब्जी को अच्छे से साफ पानी से पहले धो लें, उसके बाद अच्छे से छील लें और उसके बाद अच्छे से पकने के बाद ही आप उसे सेवन करें। और अगली जो उपाय है टाइफाइड से बचने के लिए वो है बासी खाना का सेवन ना करें। जी हाँ गाइस, जब भी आप भोजन करें वो खाना गर्म होना चाहिए और ताज़ा होना चाहिए ताकि आप अपने आप को टाइफाइड होने के खतरे से बचा सके। तो ये तो था सारे इन्फॉर्मेशन टाइफाइड से रिलेटेड। इसी के साथ साथ एक और बात मैं बता दूं आपको कि इसका मैं सेकेंड पार्ट बना रहा हूं जिसमें टाइफाइड की पेशेंट को क्या क्या डाइट प्लान होना चाहिए उसके बारे में बारीकी से समझाया गया। जैसे कि टाइफाइड के पेशेंट को किन किन फूड आइटम को अपने डाइट में ज्यादा शामिल करना है और किन किन फूड आइटम को अपने डाइट में शामिल नहीं करना है, यानी कि अवॉइड करना है। और इसी के साथ साथ टाइफाइड का होम रेमेडी के बारे में भी बताया हूं जिसका बारीकी से समझाया गया हूं उस वीडियो में, प्लीज देखिए। तो इसीलिए अगर आप जानना चाहते हैं कि टाइफाइड के पेशेंट को क्या क्या डाइट प्लान होना चाहिए तो प्लीज सेकेंड पार्ट भी इसका वॉच कीजिए। उस वीडियो का लिंक मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, प्लीज जाकर वॉच कीजिएगा। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहा होगा। अगर ये वीडियो आपके लिए थोड़ी सी भी हेल्पफुल रहा हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इसी तरह का हेल्थ से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन पाने के लिए यूट्यूब पे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।